Hello children, how are you? I hope all are fine. Today I will explain you lesson number 10 and our topic name is light, sound and force. आज हम पढ़ने वाले हैं लाइट्स के बारे में, साउंड्स क्या है and the force. Yes, lights क्या है? What is the main source of light? आपको पता है बच्चों? Yes, the sun is the main source of light. जो हमारा सन है, जो सूरज है, वो क्या है? मेन सोर्स है लाइट का। यस, आज हम पढ़ने वाले हैं लाइट्स के बारे में। ओके, अभी स्टार्ट करते हैं। We can clearly see things around us during the day when there is enough light. मतलब अगर हम जो ड्यूरिंग द डे, दिन के समय में हमें सब कुछ क्लियरली दिखता है, हमारे चारों ओर क्लियरली दिखता है सामने से कि कौन आ, सा ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा है आपको। यस, क्यों दिखता है? Because during the because of light, कि ये हमें लाइट के वजह से हमें दिन में आपको कौन सा ऑब्जेक्ट किस स्थान पे रखा है, कौन से प्लेस पे रखा है, वो हमें क्लियरली दिखता है। But try to see a book keep in the table in the dark room. लेकिन अगर आप ट्राई करके देखो कि एक अंधेरे रूम में टेबल पे अगर एक आप बुक रखते हो तो are you able to see it clearly? तो क्या आपको वो क्लियरली दिखाई देता है कि अगर अंधेरे रूम में आप कुछ भी सामान रखे हो तो आपको क्या वो क्लियरली दिखाई देता है? क्या आप वो देख पाते हो? तो नो, मैं वो आपको नहीं दिखाई देता। बट वाई, पर ऐसा क्यों है कि वो आपको दिखाई नहीं देता? और दिन में आपको everything look around, things look clearly, वो आपको क्लियरली दिखता है। But and the at the dark room, आपको अंधेरे रूम में वो आपको क्लियरली नहीं दिखता है। Yes, it is a because light helps to see object. यह क्यों होता है बच्चों? क्योंकि लाइट हमें हेल्प करती है किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने में या किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने में। हाँ, अगर लाइट नहीं है तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट को देख नहीं सकते। हमारे हमें क्लियरली देखने के लिए हमें लाइट की आवश्यकता या लाइट की होना ही चाहिए। Yes, without it we can't cannot see anything around us. Without light मतलब आप लाइट के आप कहीं भी अपने चारों ओर कहीं भी कुछ भी नहीं देख सकते। Yes, अभी है नॉलेज ऑफ लाइट, अभी हम लाइट्स के बारे में जानेंगे। Yes, the sun is the main source of light on the earth during the day. दिन के दौरान जो सन है, जो सूरज है, वो क्या है? मेन सोर्स ऑफ लाइट का, जो हमारी पृथ्वी पे हम मेन सोर्स है लाइट के लिए, मतलब प्रकाश के लिए, जो सबसे अधिक कहाँ हमें दिन के समय में हमारे पृथ्वी पे सबसे अधिक लाइट किसकी होती है? सन की। We cannot see the object around us without light. हम अब लाइट के बगैर अपने आसपास की चीज़ों को नहीं देख सकते। We also get light from candles, torch, bulbs and lamps. और ऐसा भी है कि सन तो हमारा मेन सोर्स है ही, बट हमें कुछ चीज़ों से आ, जैसे हैं कि कैंडल्स हैं, टॉर्च है, बल्ब्स है, लैम्प्स है, इनसे भी हमें लाइट्स मिलती हैं। And these objects are called luminous object. और ये इस ऑब्जेक्ट को हम क्या बोलते हैं? Luminous object as they are emit their own light. और ये क्या होती है? इनकी खुद की लाइट होती है। Some of these object like the sun, star, E T C are natural while others like a जो, जो सन है, स्टार्स है, मून्स है, ये सब क्या है? नेचुरल लाइट्स हैं। ये इनसे हमें क्या है? नेचुरल लाइट्स मिलते हैं। लेकिन लैम्प्स, कैंडल एंड टॉर्च ये सब क्या है? मैन मेड सोर्स है। ये जो मनुष्यों के द्वारा बनाया हुआ है, ये है मैन मेड सोर्स लाइट्स। जो लाइट्स तो हमें वो भी देते हैं, लैम्प भी देते हैं, कैंडल भी देते हैं, टॉर्च भी देते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं? ये man made source of lights हैं। ये मनुष्यों के द्वारा बनाए हुए लाइट्स के सोर्स हैं। यस, जो हमारे, अ, सन, स्टार, मून्स, ये सब क्या हैं? जो नेचुरल्स हैं, ये प्रकृति के द्वारा दिए हुए प्राकृतिक then हैं। ये सब क्या है? अ, जिससे हमें लाइट मिलती है, उसे हम क्या बोलते हैं? लुमिनियस ऑब्जेक्ट। और जो कैंडल, लैम्प्स, टॉर्च, ये सब क्या है? मैन मेड सोर्स हैं हमारे लिए लाइट के। Yes, most object that do not give us light like tree, chair, table and books are called non luminous object. जैसे कुछ ऑब्जेक्ट ऐसे हैं जो कि हमें लाइट नहीं देते हैं, जैसे tree, chair, table and books. इससे बच्चों हमें लाइट्स नहीं मिलते हैं, तो इन्हें हम क्या बोलते हैं? इन्हें हम नॉन लुमिनियस ऑब्जेक्ट बोलते हैं। Yes, we can see non luminous object when lights fall on them. हम उन्हें देख पाते हैं, जो नॉन लुमिनियस ऑब्जेक्ट हैं उन्हें हम देख पाते हैं, लेकिन क्यों? क्योंकि उन, उन पे लाइट अगर पड़ता है तो रिफ्लेक्ट होके हमारे आँखों पे आते हैं, जिसके वजह से हम उस ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं। Yes, यहाँ पे दिया है बच्चों आपको these are called, इन्हें हम क्यों देख पा रहे हैं? क्योंकि ये लुमिनियस ऑब्जेक्ट है, नेचुरल्स के नेचर्स नेचुरल्स के वजह से, यानी सन की लाइट्स की वजह से हम इन्हें देख पाते हैं कि ये ट्री है, चेयर है, बुक्स हैं। और जो नॉन लुमिनियस ऑब्जेक्ट है जैसे लैंप है, कैंडल, बल्ब, टॉर्च, ये सब क्या है बच्चों? ये सब नॉन लुमिनियस ऑब्जेक्ट हैं। यस, तो बच्चों साइंस फैक्ट में आपको दिया गया है कि the strength of light is measure on the Kelvin scale. जो जो लाइट्स की स्ट्रेंथ है वो किससे मेजर होती है, किससे मापते हो आप? उसे आप केल्विन स्केल से मेजर करते हो। यस, उसके बाद है अभी हम पढ़ेंगे shadow. Shadow is formed when light coming from the source of light is block और disturb by an object, something block the path of light. मतलब शैडो आपको कैसे फॉर्म होती है बच्चों? Shadow is formed when light coming, जहाँ से लाइट आती है, जिस जो सोर्स ऑफ लाइट है, जहाँ से आपका लाइट का सोर्स है, अगर उस सोर्स ऑफ लाइट के बीच को आप ब्लॉक करते हो या तो आप वहाँ पे खड़े हो या तो उसे डिस्टर्ब करते हो, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वहाँ पे आके उस सोर्स ऑफ लाइट को डिस्टर्ब करता है तो उसके वजह से सम, उस जगह, उस पाथ पे, मतलब उस जगह पे लाइट का शैडो बनता है। Shadow are longer in the morning and evening while shorter in the afternoon. मतलब जो हमारे शैडो है, अगर आप मान लो कि आपके बॉडी पे जो सन की लाइट्स पड़ रही है तो उस लाइट्स के बीच में आपकी बॉडी आती है तो उस बॉडी के जस्ट लेफ्ट और राइट, वो तो मतलब सन की डायरेक्शन पे डिपेंड करता है बच्चों, बट जो सन की रे जैसे आती है तो अगर आपकी बॉडी बीच बीच में आती है तो उसके जस्ट अपोजिट आपका शैडो बनता है, है ना। क्योंकि ये क्यों बनता है? क्योंकि आप सन जो सोर्स ऑफ लाइट्स है, जो लाइट्स का सोर्स है जहाँ से निकल रहा है और जहाँ वो फैल रहा है, लेकिन आप लाइट्स के बीच में आते हो जिसके अपोजिट आपका शैडो बनता है। या shadow are longer in the morning, जो शैडो है वो क्या है, सुबह के समय में थोड़ा आपका लंबा बनता है, बट इवनिंग वो जो जैसे जैसे शाम होती है वो छोटा होते जाता है। और जो आफ्टरनून टाइम होता है, जो बीच आप ट्वेल्व ओ क्लॉक बोलते हो आफ्टरनून टाइम, उस समय वो सबसे छोटा रहता है। मतलब अगर आप खड़े हो तो आपके जस्ट नीचे बस आपको ऐसी आपकी शैडो दिखेगी कि आ, वो आफ्टरनून के समय में आपकी शैडो छोटी हो जाती है। यस, These are always formed of on the side opposite to the source light of source of light. मतलब जो आपके शैडो है और जिस जिस डायरेक्शन से आपके आपके बॉडी पे सनलाइट्स पड़ रहे हैं या तो किसी भी लाइट्स पड़ती, कोई भी लाइट्स अगर आपके बॉडी पे पड़ती है, जिस डायरेक्शन से पड़ती है तो जस्ट अपोजिट, जस्ट उसके उल्टे में ही आपके बॉडी की शैडो बनती है। Yes, and may be bigger और लॉन्गर देन द ऑब्जेक्ट. और वह लाइट्स पे डिपेंड करती है कि वो उसके हिसाब से आपका शैडो या तो आप बड़ा बनेगा या तो छोटा, मतलब बिगर और the small and the object. वो जिस तरह की ऑब्जेक्ट है उसके उसके ऊपर से डिपेंड पड़ती है, क्योंकि जो सोर्स ऑफ लाइट लाइट जो है आपका, जैसे जिस डायरेक्शन से आपके बॉडी पे पड़ेगी या जिस ऑब्जेक्ट पे पड़ेगी उसके हिसाब से ही उसकी शैडो बनेगी। यस, जैसा कि देख रहे हो बच्चों, यहाँ पे यहाँ पे सन की ये जो सन है यहाँ पे बच्चों, और ये इसकी इस, यहाँ तो आपके पूरे आप पूरे में देख रहे होगे कि आपको यहाँ सोर्स ऑफ लाइट से सन के का सन है, सन से इसकी बॉडी के जस्ट अपोजिट आप यहाँ पे देख, सन के अपोजिट में आप यहाँ पे देख रहे हो बच्चों की इस बॉडी की यहाँ पे शैडो बन रही है। तो shadow of a child in the sun, sun जब सूरज के स, के बीच में जब भी वो आ रहा है तो इसकी सपो जो शैडो है वो क्या है, इसके जस्ट नीचे अपोजिट बन रही है। यस, तो इस तरह से आपको आपको शैडो बनती है। Yes, shadow always appear to be the black और डार्क। जो जो आपकी शैडो है वो हमेशा कैसी होती है, ब्लैक और डार्क, मतलब काली और अंधेरा, मतलब कि अंधेरा में होता है। जस्ट ऐसा नहीं कि लाल पीला शैडो क्या, always appear to be black और dark, not red and yellow. Yes, उसके बाद है आपका नॉलेज ऑफ साउंड। अभी हाँ, जैसे हमने पढ़ा लाइट्स पढ़ा, शैडो पढ़ा, अभी हम पढ़ रहे हैं साउंड के बारे में। Yes, we hear a variety of sounds like chirping of birds, barking of dogs, ringing of doorbells, screaming of children, it etcetera. Yes, thought of the day. मतलब आप एक दिन में अलग-अलग तरह के साउंड सुनते होगे, है ना। जैसे ही हम सुबह उठते हैं तो सुबह में कैसे हमें चिड़ियों की चहचहाहट भी सुनाई देती है, कुत्तों की भौंकने की भी आवाज़ आती है, है ना। अगर कोई हमारे डोर पे आता है, दरवाजे पे, तो डोर बजाता है तो उसकी भी घंटी हमें सुनाई देती है। बच्चों का चहचहाना भी हमें सुनाई देता है, बच्चे बोलते हैं तो भी हम सुनते हैं, है ना। तो ये सब क्या different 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 variety of sound है, ये सब अलग-अलग तरह से साउंड हमें सुनते हैं। पूरे दिन में हम इस तरह से सुनते हैं। But what actually is sound मतलब लेकिन क्या एक्चुअली में साउंड है? है ना? हम सुनते तो बहुत है कि चिड़ियों की चहचहाट भी हम सुन लेते हैं, बच्चों का चिल्लाना भी सुनते हैं, रोना भी सुनते हैं, टीवी, टेलीविज़न देखते हैं तो उसकी भी वॉल्यूम से हम अब साउंड सुनते हैं। बट क्या ये सचमुच में एक्चुअली what is sound ये क्या सच में साउंड है? यस साउंड is अभी अभी यहाँ पे वो क्वेश्चन कर रहे हैं कि what actually है साउंड क्या सच में साउंड है? तो यहाँ पे जवाब है बच्चों sound is a form of energy sound क्या है? एनर्जी का एक फॉर्म है, एक ज़रिया है। Both living and non living thing can produce sound मतलब जो भी लिविंग और नॉन लिविंग थिंग है, वो क्या साउंड प्रोड्यूस करते हैं। Yes sound is a form of energy sound क्या है? साउंड is a एक प्रकार की ऊर्जा है। Sound is a form of energy और जो हमारे लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स है, वो सब एक तरह से साउंड प्रोड्यूस करते हैं। Almost almost everything in our surrounding make sound जो ऑलमोस्ट जो हमारे चारों ओर जो भी है मतलब सजीव है तो भी, निर्जीव है तो भी, वो एक तरह से साउंड मेक क्रिएट करते हैं। हमारे सराउंडिंग जो हमारे चारों ओर हैं, वो क्या है? सराउंडिंग मेक साउंड हमारे जो साउंड वो क्रिएट करते हैं। Sound is producing by vibrating object और साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है? साउंड प्रोड्यूस होता है vibrating object. Sound is produced by vibrating object. Yes, कंपन से साउंड प्रोड्यूस होता है। वाइब्रेटिंग मीन्स कंपन। अगर किसी भी चीज़ का कंपन होता है तो हम ऐसा महसूस करते हैं ना कि यहाँ से कंपन आवाज़ हो रही है, तो sound is produced by vibrating object. Yes, some sounds are pleasant, we enjoy listen to this sound. मतलब some some sound are pleasant मतलब कुछ जो साउंड्स हैं वो बहुत सुंदर होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। मतलब उन, उनको सुनते ही हमारे कानों को बहुत अच्छा लगता है, ऐसा लगता है कि बस हम सुनते रहें किसी की आवाज़। जैसे म्यूजिक सुनते हैं तो पक्षियाँ चहचहाती है तो हमारे कानों को कितना अच्छा लगता है सुनने में। तो सुबह सुबह हम सो के उठते हैं तो अपने घरों के बाहर निकलते हैं तो आप देखते होंगे कि जब चिड़ियों की चहचहाट होती है तो ऐसा लगता है बस हम सुनते रहें, कितना मधुर आवाज़ निकलती है, है ना। तो ये सब सुन के हमारे कानों को अच्छा लगता है। तो जैसे कुछ साउंड्स हैं क्या है, बहुत ही अच्छे होते हैं, मधुर में होते हैं, है ना। जैसे यहाँ पे बच्चा क्या कर रहा है, प्लेइंग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजा रहा है, वायलिन बजा रहा है, जिससे कि वो खुश हो रहा है। तो उसके साउंड्स क्या होते हैं, प्लीजेंट होती है। ये जो बर्ड है चिपरिंग कर रही है तो भी हमें अच्छा लगता है, ये म्यूजिक सुन रही है तो भी अच्छा लग रहा है, है ना। हम म्यूजिक घर पे सुनते हैं तो कभी-कभी हमें कितना अच्छा लगता है, ऐसा लगता है हम बस खो जाते हैं, हमें बहुत मतलब हमारे मन को बहुत शांति मिलती है, है ना। तो जैसे कुछ साउंड से बहुत अच्छे होते हैं, वैसे ही Loud sounds are unpleasant sound मतलब जो अगर लाउडली जो साउंड है, बहुत तेज़ आवाज़ होती है, वो क्या होती है? अनप्लीजेंट होती है मतलब कि आनंददायी नहीं होती, वो अच्छी नहीं होती है। मतलब अगर किसी के चिल्लाने की आवाज़ या हॉर्न की आवाज़, ये सब जिससे हमारे कानों को सुनने सुनने में ऐसा क्या चुभता है, ऐसा लग रहा है कि अगर ये ये इसको और थोड़ी देर और सुनूँगी तो बस मेरा तो सर ही दर्द करने लगेगा। तो ऐसा होता है जैसे बच्चे क्लासरूम में अगर आप लोग जो शोर करते हो तो हम टीचर को क्या ऐसा लगता है कि अभी आप लोग कब शांति से बैठो, आप चिल्लाते हो तो बस हमारा प्रेशर बढ़ता है। तो इसके ये कुछ चीज़ें हैं जिससे कि अनप्लीजेंट साउंड प्रोड्यूस होती है। जो बहुत ज़्यादा आवाज़ होती है उससे क्या होता है, अनप्लीजेंट साउंड प्रोड्यूस होता है। And these are called noise. इसे हम क्या बोलते हैं कि ये नॉइज है, मतलब हल्ला है, आवाज़ हो रहा है, तो आप इसे मत करो, ऐसा हम लोग आप लोग क्लास में बोलते हैं। तो इस तरह से they are harmful for our ears. ये ये जो नॉइज है, आवाज़ है, वो क्या है, हमारे कानों के लिए हानिकारक है। तो हमें कुछ भी, जैसे कि अगर हम म्यूजिक भी सुनते हैं तो हमें बहुत लाउड म्यूजिक नहीं सुनना है। हमें अगर आप बहुत लाउड म्यूजिक सुनते हो तो आपके कानों को हार्मफुल हो सकता है, आपके कानों को नुकसान पहुँच सकता है। तो इसके लिए हमें कभी भी म्यूजिक ना एकदम लो आवाज़, मीडियम आवाज़ में ही सुनना चाहिए, है ना। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये लाउड म्यूजिक सुन तो रहा है, बट देखो कैसे वो अपने कान को बंद करके रखा है। ये हॉर्न बजा रहा है लेकिन ये भी हमारे का, कानों को चुभता है। वो दूसरे से मतलब ऐसा बोलते क्यों हॉर्न बजा रहे हो, है ना। तो ये सब हमें ऐसा नहीं करना होता है। नॉइज इन द क्लासरूम, जैसे बच्चे क्लासरूम में शोर कर रहे हैं तो वहाँ पे भी हम लोग बोलते हैं डोंट मेक अ नॉइज़, ऐसा कहते हैं ना। तो उसी तरह से ये हमें इस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। यस, यहाँ साइंस फैक्ट में आपको दिया है बच्चों, lights travel faster than sound. जो लाइट्स है वह किससे ट्रेवल फास्ट करती है, साउंड से भी अधिक तेज तेज गति से चलती है। That is why you see lightning before you hear thunder, मतलब कि दैट इज़ वाई, यही कारण है कि आ, आपको lightning, you see lightning before, lightning के पहले आपको थंडर सुनाई देती है, मतलब कि चमकने, बिजली चमकने से पहले आपको थंडर, जो गड़गड़ाहट होती है ना, जब भी बारिश के दिनों में आपने सुना होगा ऐसे कि लाइटिंग के पहले आपको थंडर सुनाई, जब गड़गड़ाहट होती है उसके बाद फिर आपको लाइटिंग सुनाई देती है। क्यों? क्योंकि light travel faster than sound, वह साउंड से ज़्यादा, सॉरी, लाइट से ज़्यादा फास्ट वो ट्रेवल करती है साउंड। यस, उसके बाद है हमें पढ़ना है बच्चों force के बारे में। Yes, force. A force is a push or a pull that causes an object to move to stopping moving. मतलब आप force is push, मतलब force क्या है? force से हम कोई किसी भी चीज़ को खींचते हैं या धक्का देते हैं, जिससे जो ऑब्जेक्ट है या तो अगर मूव करता है वो मूव होता है, या तो फिर वो अगर वो आप उसे मूव कर रहे हो तो आप वो रुक जाता है। मूविंग ऑब्जेक्ट को आप रोक सकते हो। यस, किस वजह से? क्योंकि आप उस पर force लगाते हो। किसी भी ऑब्जेक्ट पे हम अगर चलती घूमती या मूविंग ऑब्जेक्ट पे अगर हम force लगाते हैं तो वो क्या कर हो जाएगी, वो स्टॉप हो जाएगी, है ना। Every time you pull the door of your cupboard to open it and push it to close. मतलब कि एवरी टाइम आप अपने घरों में बहुत बार ऐसा करते होगे कि जब अगर आपको कबर्ड खोलनी है तो आप क्या करते हो कि पुल करते हो, खींचते हो, है ना। तो आप पुल किए तो भी आपने force लगाया, open it and the push, आपने उसे धक्का दिया बंद करने में तो भी आपने force लगाया। तो push and pull is the cause, ये क्या है, ये आपके force के कारण है। मतलब आपने force किया तो आपने जो अपना बॉडी force लगाया तभी वो कबर्ड खुल गया, और जब भी आपने force लगाया तो फिर वो बंद हो गया। It is all because of force. और ये क्यों होता है बच्चों? It is all, ये सब की ये force के वजह से होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि opening the door of cupboard with the force, या force से मतलब क्या कर रहे हैं, पुल कर करके force लगा करके कबर्ड को खोल रहा है। ये ठीक उसी तरह closing the door of cupboard with force, वह डोर को जो force लगा करके क्लोज कर रहा है, है ना। Force can move an object, stop a moving object. Force can move मतलब कि आप force लगा करके किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव कर सकते हैं। And stop a moving object, अगर कोई भी कि कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट है आप उसे रोक सकते हैं। Yes, change the direction of an object, change the speed of moving object and change the shape of an object. Means change the direction, आप अपना force लगा करके उस ऑब्जेक्ट का डायरेक्शन भी चेंज कर सकते हैं, आप उस मूविंग ऑब्जेक्ट की स्पीड को भी चेंज कर सकते हैं, है ना। आप उसके शेप्स को भी चेंज कर सकते हैं।
All the action are done by the help of force. और ये सब किस, कौन से एक्शन के वजह से होता है? Because help of, ये सब force की वजह से हम उसके डायरेक्शन को, उसके शेप्स को, उसकी स्पीड को, हम ऑब्जेक्ट की स्पीड, शेप और डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। यस, जैसा कि आप ये पिक्चर में देख के एग्जांपल समझो, जैसे ये बच्चे गाड़ी को पुश कर रहे हैं तो वो उसके डायरेक्शन को चेंज कर रहे हैं। जैसे ये अभी स्टॉप है, लेकिन उसे पुश कर करके वो उसे आगे की डायरेक्शन में जाने के लिए हेल्प कर रहे हैं, उसे पुश कर रहे हैं, वहाँ पे वो force लगा रहे हैं। यस, उसके बाद है ये कि force can stop a moving object, या वो जो बॉल आ रही है उसके तरफ, उसके तरफ वो force लगा करके उसे स्टॉप करने, उसे रोकने में काम कर रही है। यस, यहाँ force can change the direction of object. जैसे बच्चे बैडमिंटन आप खेलते हो तो अगर आप जो उसमें बैडमिंटन कॉक है, आप उसे जब बैडमिंटन, बैडमिंटन से प्ले करते हो, खेलते हो, तो उसे आप कैसे, जब तक आप उस पर force लगाते हो तभी वो ऊपर की तरफ जाती है, है ना। तो जो उससे क्या होता है, आप उसके डायरेक्शन को भी चेंज करते हो। जैसे वो पहले तो नीचे है, लेकिन जैसे ही आप उसे बैडमिंटन से पुश करते हो तो वो ऊपर की तरफ जाती है, इससे उसका डायरेक्शन चेंज होता है। तो है ना, बिना force लगाए आप किसी भी चीज़ का ना तो शेप चेंज कर सकते हो, ना डायरेक्शन चेंज कर सकते हो और ना ही उसकी स्पीड को चेंज कर सकते हो। तो बच्चों, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि कोई, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, जैसे आप अपनी बुक या पेंसिल की ही बात कर लो, अगर पेंसिल रखी है तो आपको उठाने के लिए तो उसे हाथ में लेना पड़ेगा, आपको पुल करना पड़ेगा, तो आप हाथ में लिए तो आपने उसके डायरेक्शन को चेंज किया। अगर आपके फ़ैन चल रहे, बॉल खेल रहे हो आप, अगर उसे आप अचानक से रोकते हो तो आप वो मूविंग जो उसकी ऑब्जेक्ट है, अगर आप रोकने के लिए आप वहाँ पे force लगा रहे हो तभी वो बॉल रुकती है, है ना। तो इस तरह से हम, हमें कुछ किसी भी कार्य के लिए do work anything to use the force, मतलब आपको कोई भी काम करने के लिए आपको force की आवश्यकता होती ही है। आप बिना force के कोई भी वर्क नहीं कर सकते। यस, आप कोई भी वर्क करते हो तो आप force लगाते ही हो। तो आप समझ गए बच्चों force के बारे में। उसके बाद है बच्चों friction. Friction is the caused when two object touch और rub each other. Friction, friction किस वजह से होता है बच्चों? जब दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के टच में आते हैं या एक दूसरे से रग, रब होते हैं, रगड़ते हैं एक दूसरे से, तो वहाँ पे फ्रिक्शन होता है, है ना।
It is the kind of force that slow down the movement. मतलब ये क्या है, एक तरह का force है जिससे अगर आप मूवमेंट हो रही हो तो उससे स्लो, फ्रिक्शन के वजह से वो मूवमेंट स्लो हो जाती है। A moving ball stop due to friction, मतलब कि जो आपकी बॉल, अगर आप, आ, बैट बॉल खेल रहे हो, अगर बॉल आप वो करते हो तो जितनी उसकी फो-, जितनी force लगा करके आप मो-, फे-, बॉल को किक करते हो तो आगे जा कर के बाद में वो फ्रिक्शन के वजह से आपको बॉल वहाँ पे जाके वो रुक जाती है। क्यों रुकती है? वो फ्रिक्शन की वजह से ही रुकती है। A moving ball stop due to friction, जो आपकी बॉल है वो किस वजह से रुक जाती है? वो फ्रिक्शन की वजह से रुकती है। When friction is less things slide, अगर ज-, जिस स्थान पे आपका फ्रिक्शन कम होएगा आप वहाँ से, वहाँ वो जो ऑब्जेक्ट है वो थिंग्स है वो स्लाइड कर जाएगी, फिसल जाएगी। When friction is high things do not move, अ-, अगर आपके ऑब्जेक्ट में या थिंग्स में फ्रिक्शन की, फ्रिक्शन अधिक है तो आप उसे मूव नहीं कर सकते। Do not move, आप उसे मूव नहीं कर सकते। Friction help us to walk, और जो फ्रिक्शन है उसके वजह से ही या उसके हेल्प से ही हम वॉक कर सकते हैं, हम चल सकते हैं। If there was no friction everything would keep slipping off. अगर, आ, हमारे, आ, हमारे चलने, आ, अगर किसी भी चीज़ में या किसी भी ऑब्जेक्ट में फ्रिक्शन नहीं है तो everyone would keep slipping off, मतलब कोई भी खड़ा, वुड स्लिपिंग ऑफ मतलब कि वो कोई भी खड़ा नहीं हो सकता, वो स्लिप कर सकते हैं, स्लिपिंग ऑफ हो सकते हैं। Yes, there was no friction, अगर आपका फ्रिक्शन नहीं होगा तो आप सही से खड़े नहीं रह पा सकते। यस, ख-, अगर हमें वॉक करने के लिए, खड़े रहने के लिए भी फ्रिक्शन चाहिए होता है, इसके लिए फ्रिक्शन हमारे क्या है, friction is a kind of force, वो force है, वो हमारे जैसे हम बहुत तेज़ गति से दौड़ते भी हैं तो हमें रुकने के लिए फ्रिक्शन का यूज करते हैं। यस, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि यह slippery floor due to little friction. ये स्लिपरी फ्लोर क्यों है? क्योंकि इन ये बॉय, ये बॉय और ये नीचे की इसकी सतह के बीच में फ्रिक्शन कम है। रोलर स्केट्स रिड्यूस फ्रिक्शन, जो रेल, रोलर स्केट्स है वो क्या करता है, वो फ्रिक्शन को रिड्यूस करता है। यस, वो ये थे बच्चों आपके लाइट्स, साउंड एंड force के बारे में। तो आप सबने देखा लाइट्स क्या है। लाइट, लाइट्स में the sun is the main source of our light. Yes, luminous object, non luminous object, है ना। Luminous object, the sun, star and the moon are called luminous object, and the lamp, candle, bulb, torch, this is called non luminous object. Yes, shadow, shadow आपको ऑलवेज, uh, अपोजिट में ही होता है, है ना। वो जब आपके बॉडी पे लाइट पड़ती है, लाइट्स के, uh, बीच में अगर आपकी बॉडी आती है तो उसके जस्ट अपोजिट में शैडो बनता है। ये शैडो छोटे भी होते हैं, बड़े भी होते हैं, है ना। वो तो लाइट्स के अकॉर्डिंग बनते हैं। Uh, साउंड्स हैं, sounds, uh, is the form of energy, है ना। और एवरी लिविंग और नॉन लिविंग थिंग है can produce sound. Yes, some sounds and pleasant and some sounds are unpleasant. Force, uh, force is a force है क्या है, पुश और पुल is called force, है ना। That causes and object to move the stop moving, है ना। अगर आप किसी भी ची-, अ, चीज़ के लिए, अ, खोलने या बंद करने के लिए यूज करते हो तो आप वहाँ पे force लगाते हो, बिना force के आप कोई भी वर्क नहीं कर सकते। Friction, friction is caused, uh, when two object और rub each other. Yes, it is a kind of friction to slow down the movement. Yes, I hope you understand this lesson. Okay, thank you.